कि अब इस वीडियो में हम लोग एक ऐसी शीरिस के बार में बात करने वाले जो मेरे ख्याल से गेम और थ्रोंस को भी क्रोश कर शुकिए ठीक है और आज इस वीडियो में हम लोग एसी सीरीज के बारे में बात करने वाले जो एक family man की है एक teacher की है और एक drug lord की है तो guys कूरसी में बैट जाए क्योंकि यह जो वीडियो थोड़ा बहुत अलग होने वाले जिन लोगों ने breaking bad सीरीज नहीं देखी हुई है उन लोगों तो भाई उन लोगों को तो भाई बहुत ही ज्यादा सौक लगने वाले तो यार चलिए शुरू करते तो इस पहले तो हम रेटिंग के बारे में बात कर लेते बिकोज रेटिंग से बहुत लोग सीरीज देखने जाते तो IMDb पर मेरे से इंदरचा लगा सकते हो कि यह मुवी किया सीरीज कैसी हो गी तो दो नहीं करण गा कि यह जो सीरीज वो दीर अपनी पीक पकड़त है ठीक है और झोप है आलती है तब वो फिर नीचे जाने का नाम ही नहीं लेती, लेकिन जो पहली दो सीरीज है, उसमें मेरे ख्याल से उन लोगों ने पूरी जो character building पर बहुती ज्यादा ध्यान दिया है, कि पहले वो एक family man होता है, जो दो जगा काम करता है, एक chemistry teacher की job करता है, और उसके साथ एक car washing की job करता है, और उसके साथ वो पूरा character build करते है, उसके साथ उसको lung cancer हो जाता है, और उसके थूरू एक बार वो अपने brother in law के साथ जाता है, उसके साथ उनको एक student मिलता है, जो एक math, आप एक drug समझ सकते हो, एक drug बनाता है, और उसके साथ वो कैसे start करता है cooking करना, और वैसे दो season में उन लोगों ने पूरा जो character building किया है न, वो मेरे ख्याल से आपको थोड़ा बहुत slow लग सकता है, because of उनका एक episode 38 minute का या फिर 42 minute का होता है, तो आप वहाँ तक टिक नहीं पाते, और दूसरी बात कि यह जो breaking bad, जो पूरी series उसमें बहुत जारे dialogue ज्यादा है, action और जो strategy है, व और पूरी जो series उसमें dialogue ही चलते रहते हैं, अगर तुम ध्यान से देखोगे, तो तुमें dialogue भी खतरनाक लगेंगे, ठीक है, तो वो धीरे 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 वो पूरी अपनी peak पकड़ते हैं, उसके बाद वो series का start होता है, तो वो लोग कैसे एक-एक-एक step by step जाते हैं, औ और कैसे वो लोग drug dealer को मारते हैं, या फिर वो लोग मारने आते हैं, और वो सारी चीज़े जो एक-डम पूरी हो जाते हैं, फिर एक country level पे वो लोग काम करते हैं, तो उसके बाद जो पूरी मजा आती है न, मेरे ख्याल से ये third season से, third की half, half season जब हो जाते है, तीजी जो season है, उसका half हो जाता है, उसके बाद इसकी जो peak आती है न, जब girls यानि की polos और उसके साथ वो लोग कैसे काम करते हैं, और वो जो उसके बाद क्या होता है, वो देखने में मेरे ख्याल से आप लोग को ज्यादा मजा आएगा, क्योंकि वहाँ पर उसका level जो होता है, जो Walter White का और हमारे जैसी का जो level हो जाता है, उसके बाद जो मजा आता है न, पाई, कतई जहर वाला मजा आता है, तो यार, एक बाद तो है कि ये जो series वो बहुत ही ज्यादा realistic लगती है, ओके, realistic से मेरा मतलब है कि यहाँ पर कोई जादू नहीं है, यहाँ पर कोई technology नहीं है, यहाँ पर ऐसी आपको लगेगा नहीं कि यह कोई fiction story है, ओके, लगेगा कि यहाँ real story है, चेह चेह से कि पाबलो, Emilio, Escobar, Gaviria की story है, ओके, तो मेरे ख्याल से वैसी एक story उन लोगों ने create की है, और एक जगा पर उसका एक, मेरे ख्याल से एक hint भी दिया, पाबलो, Escobar का, जो आपने द उसका 5th season का last episode था, उसका भी बहुती एक, तुम ऐसे अगर तुम graph में देखोगे ना, तो पूरा एक sloppy type का, मैं बोलना चाहूंगा, कि sloppy type से पूरी ending की गई है, तो जिन लोगों ने पाबलो, Escobar की series देखी है, नेट्फिक्स वाली, या फिर आपने TV show भी देखा है उसका, तो मेरे ख्याल से आपकी लिए एक सबसे best ये breaking bear series हो सकती है, तो बस that's it from my side, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो एक like कर देना, और मुझे comment box में जरूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लागा, और guys subscribe ना करना, करना मैं आपके पर छोड़ रहा हूं, make sure आप subscribe कर ही ल और एक नए review के साथ, एक नए explanation के साथ, तब तक के लिए अलविदा